ख्रीस में प्यारे भाई और बेहनों, हम सब कोई पवितर सब्ता में प्रवेश कर चुके हैं। इस पवित्र सब्ता हम सबों के लिए आति प्रिय है आति पुन्य है आति पवित्र है क्योंकि हमारे प्रभु हमारे त्राण करता प्रभुय सुख्रीज के दुख भोग उनकी मारण और उनकी पुनुर्थान को और गरिता से देखने के लिए और गहरेता से देखने के लिए म दुख तकलीप आएं, उन पर ना घबराएं, ना तूटें, अव उन पर दिल्ड विश्वास करते हुए आगे बढ़ें। प्रभी उस्ख्रीश अपने मरण से पहले, अपने मरण के भविश्य बाणी अपने चेलों को एक बार मही, दो बार मही, लेकिन टेन बार किये थे। यदि हम मती के सुसमाचार अधै 16 पदसंख्या 21 में बढ़ते हैं, तो प्रभी उस्ख्रीश अपने मरण के भविश्य बाणी सिश्यों को पहली बार किये थे। वही सुसमाचार में मती अधै 17 पदसंख्या 22 में पुन्हा प्रभी सुख्रीश दूसरी बार अपने मरण के बारे में चेलों को बताते हैं। और अन्त में तीसरी बार उसी मतिके सुस्र मचात अधे 20 वदसक्या 18 में अपने मरन के भविश्य के बारे में सिश्यों को बताते हैं इन तीन बार अपने मरन के बारे में भविश्य बाणी चेलों को बताते हुए भी सिश्यों ने उस समय उन्हें विश्वास नहीं किया उस समय उनको समझ नहीं पाई लेकिन जब उनका पुनुर्थान हो जब प्रभियो सुख्रिस मरण के पाद तीसरे दिन पुनुर्थान होती है तो सिश्यों को विश्वास हो जाता है डीड विश्वास हो जाता है प्रभिय शुख्रिस अपने दुद्भोग तथा मरन के पहले अपने चेलों को एक अंतिन भोजन की तयारी करने के लिए कहते यहुदी समाच में एक पर्व था पास्का का पर्व जिसको हर एक यहुदी अपने परिवार में मनाते थे यह पर्व उसी यादगारी में मनाते थे जहांपर मूसा नभी ने इसराइली लोगों को मिस्रिक के गुलामी से छुडाते हैं और वह पतिक अतादेश की और आगे बाढ़ते हैं और इसी यादगारी को साहर हर्स हुए मनाते थे और इसी के दोरान प्रभ्य सुख्रीस्त यहुदी होने के नाते वे भी अपने शिश्यों के साथ में यह पर्व मनाने का तया करते हैं और चेलों को इसकी तैयारी करने के लिए कहते हैं और आज यही पर्व या अंतीम ब्यारी का पर्व या अंतीम पूजन का पर्व हम पवितर गुरुवार को मनाते हैं आज पवितर गुरुवार है और आज के पूजन बिधी में चार भाग है सबसे पहला पैर्धोना दूसरा पवितर युखरिस्त की स्थापना तीसरा पुरोहितै और जोथा पवितर युखरिस्त की वासना सबसे पहला पैर्धोना संत योहन के सुसमचा अधे 13 पदसंख्या 4 और 5 में हम बढ़ते हैं उन्हों ने भोजन पर से उतकर अपने कपड़े उतारे और कमर में अंगोचा बांध लिया तब हुआ परात में पाली भर कर अपने सिश्यों के पैर्धोने और कमर में बांधे अंगोचा से उन्हें पोचने लगे यहुदी समाज में पैर्धोने की प्रथा थी जो अमेर घरों में यह काम एक सेवन का था लेकिन गरीब परिवार में परिवार के सदस्य ही अधिध्यों को बैर उधते थे उन्हें स्वादत करते थे उन्हें अपने घर में खाना परोशते थे और इसे तरह हम देखते हैं कि यहुदी समाज में इस प्रकार की भैवता भैदभाव थी एक सेवा का काम क्या था एक गरीब परिवार का करतबय क्या था धनी परिवार का करतबय क्या था लेकिन इसी भैदभाव को दूर करते हुए प्रभ्य सुख्रीस वे जानते थे कि वे इश्वर की पेटे हैं वे उसी राज्य से आये हैं जिस राज्य में इश्वर हैं स्वर्गदूत हैं सभी सांत हैं और वही राज्य से आने के बावजुत भी वे अपना कपड़ा उतारते हैं अर्थात उपरी कपड़ा उतारते हैं उसका आर्थात है अपना शक्ति अपना बल अपनी महिमानित अ चाकत को उतार कर एक सेवत की परहा अपना करतेव को पुरा करते हैं। वे अपने चेलों के पैर धोते हैं। पैर धोते समय जब वे पेतरूस के पास आए। तो पेतरूस ने उन्हें अपने पैर धोने से माना करते हुए कहते हैं। मैं आपको अपने पैर कभी नहीं धोने दूंगा और इसके उत्तर में येशु ने कहते हैं यदि मैं तुम्हारे पैर नहीं धोंगा तो तुम्हारा मेरा साथ कोई संबंद नहीं रह जाएगा इसका अर्थ है कि यदि हमें प्रभु से जूलना है यदि हमें प्रभु की दया, प्रभु की छमा, प्रभु की क्रिपा यदि हमें चाहिए तो केवल और केवल प्रभु के अद्रक्ट से ही हमारा पाप छमा करती है प्रभु अपने रक्ट से हमें करती है हमारे पुरे शरित को वदन को करते हैं हमें पाप से खुपकर दें, छमा कर दें, इसका यही पपीक है. कि पैयारे भाइयों बहें हमारे आधी वसी में भी या एक सुनदर पाथा है, पैर्थ होना या भाकुत होना में पालों को। इसका अर्थ है कि हम अधिफियों के मंखने खालं में सुखगत करने हैं उनात भी नियम्टा करने हैं और हम उन्हें करहान करते हैं सुख़दें लेकिन कई बार हम उखने अपने परिवार के सब्सक्राइब हैं हमने अारुस-पडोस IK50 जो हमारे बात्जित सこの बदान ये उससे हो जाते हैं हम कितनी बादे करते हुए कितनी बाद में करता का का कितनी बाद हर एक समय हमारा बयात है हमारा रिदय को हमें चमात है दूसरा भाग है पवितर युखरिस्ट अंग्रेज में कहा जाता है युखरिस्ट is the source and summit of every Christian life मतलब हरे ख्रिस्टिय विश्वासी के लिए युखरिस्थी गेंद्र बिंदु है क्योंकि वहीं से हमें शक्ति बल प्राप्थ होती है वहीं से हमें जीवान प्राप्थ होती है जैसे प्रभु अपने वचनों में कहते हैं कि मैं जीवान का रोटी है आज वही प्रभीय सुख्रीस्त हमें अपने सरीर को गुरहन करने के लिए अपने रख को गुरहन करने के लिए पथा जीवन वानी के लिए हम सबों को आमंत्रित घरते हैं आज के इस देवार में हमें निमंत्रत करते हैं बुलाते हैं प्रभी यसुम शिश्यों के पैर दोने के बाद में अपने जगा पर जाते हैं और रोटी को लेते हुए इश्वर को धन्यबा देकर अपने शिश्यों को देते हुए कहते हैं ले लो यह मेरा शरीर है उसके बाद में प्याला को लेकर सिश्यों को देते हुए कहते हैं यह मेरा रक्त है और यह मेरी सुविति में किया करो ख्रिस में प्यारे भाई उते हैं प्रहिय सुख्रिस्त युखरिस्त की स्थापना करने के बाद आज तक और आने वाले दिनों में, आने वाले परसों में, आने वाले युगों में यही परंप्रसाद की स्थापना, युखरिस्त की स्थापना इसी प्रकार प्रभिय सुख्रीस की स्मरणिया में मनाया जाएगा उनके पवितर सरीर और पवितर रख को ग्रहन किया जाएगा जिस सरीर में जिस रख में जीवन है जिस सरीर में जिस रख में मुक्ति है बाप जमान और उसी सरीर को ग्रहन किया जाएगा और इसी के लिए प्रभू अपने चलों को कहते हैं कि मेरी सुरिती में या मना दे जाओ रहा हर एक मिस्सा बलिदान में पुरोहित रोटी रथान दाखरस के उपर इश्वर की आसिस मनते हैं आसिस प्राथना के बाद वा रोटी रोटी ने के लिए और वा दाखरस दाखरस में रहता लेकिन वा रोटी प्रभू सुख्रिश के सरीर और दाखरस प्रभी सुख्रिश के रख में परिवत्तन हो जाते हैं जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं ट्रांसस्टांस्टीस जिसका अर्थ है हम देखते तो हैं कि वह रोटी और दाखरस लेकिन प्रभिय सुख्रीज के सरीप और प्रभिय सुख्रीज के रक्त में परिवर्टर हो जाते हैं एक बार एक उर्भिय सुख्रीज को देखने की इच्छा जाहिर करते हैं वह कहते हैं कि मैं जीवन भर प्रभिय सुख्रीज को पवितर मिसा बलेदान में चाहिए प्रभ्य सुख्रीज को लोगों के बारे में लोगों को बताया मैं अभी अपने आखों से देखना चाहता और पेद्रूस कहते हैं कि है तुम प्रती दीन प्रभ्य सुख्रीज को देखते थे और यह जब वह अपना सरीव और अपना रख को उसी रोटी और हम अरह को बरिवर्टन करते थे उस समय आपने देखते थे लटी दीन आपने देखते थे खरीज में प्यारें बाइए आज यही सुन है रंगों का एक ख्रिस्ट्यान होने के नाते हम समों को भी प्रतान किया गया है प्रभियसु ख्रिस्ट इसी युखरिस्ट की स्थापना के माध्यम से वे हमारे साथ हर दम रहते हैं युखरिस्त में वे अपना जीवित उपस्थिती हमें पतान करते हैं वे हमें अपने शरीर को ग्रहान करने रत को ग्रहान करने और जीवान पाने के लिए हमें अमंत्रेत करते हैं क्या मैं इस युखरिस्त में क्या मैं साहरिदय से सावागिता होता हूँ क्या मैं इस युखरिस्त में जो वचन सुनता हूँ, क्या मैं इस वचन को साहर से गरहन करता हूँ, क्या मैं योग्यरिती से प्रभु को गरहन करता हूँ तीसरा है पुरोहिताई, हम जानते हैं, एक पुरोहिताई का जीवन, हमां हम सबुम के लिए कितना पहार है वे इश्वर से प्रेरिद की हुए प्यक्ति है वे हमारे लिए वही प्रभिय सुख्रिस को प्रतिदी मिसावलिदान में लागते है हमें प्रभिय सुख्रिस की छमा प्रतान करते है उनकी जीवन पभित्रमय जीवन है क्योंकि वह पुरोहिताई का सस्कार वह इश्वर से प्राप्त कियें, वह गुलाहट को प्राप्त कियें, आये तब इसके बारे में हम आत्रेनिया फादर अनिल कुमार्पुजों से सुनें ख्रिष्ट में प्यारे भईयों और बेहनों, आज अवितर विरस्पति बार वा मुंडी थस्डे है, आज के दिन अन्तिम ब्यारी के आवसर पर प्रभियसु ख्रिष्ट ने अपने शिस्यों के साथ अन्तिम ब्यारी में बैठे और उसके धवरं रोटी लेते हुए अपने सिश्यों को देते हैं और कहते हैं लोग खाओ यह मेरा शरीर है उसी भती वे दखरस लेते हुए प्राथना के बाद अपने सिश्यों को देते हैं और कहते हैं लोग यह मेरा रक्त है इसी भाती प्रवियस्यु खृष्ण ने अंतिम ब्यारी के समय युखरिष्ट की स्थापना की और अपने शिश्यों को इसका यादगरी में करने के लिए आदेश दिये और वे पुरोहिताई संस्कार की स्थापना की प्यारे भईयों और बहनों गुरोहिताई इस्वर या बुलाहट है इस्वर अपने राज का प्रचार प्रशार और प्रतिष्ट है तु गुरोहिताई समर्पीत का जीवन है पवित्रता का जीवन है और प्रुहितों का प्रवित्रता ना केवल उनमें अधरित है लेकिन लोगधर्मियों खृष्ट्या परिवार और कलिश्या में अधरित है यदि लोगधर्मी पवित्र हैं पवित्र परिवार बनते हैं पवित्र खलिश्या से ही हम लोगधर प्रुहित पा सकते हैं और पवित्र प्रुहित हमें पवित्र बनने में लोगधर्मियों को पवित्र बनने में मादत करते हैं यारे भईयो और बेहनों गुरहस्पतिवर हम लोग के लिए महान और महत्वापून दीन है जब प्रवियेशु खीष्ट ने युखरिष्ट की स्थापना करते हैं गुरुहितई की स्थापना करते हैं आज हमें घौर करना चाहिए और विशेश करके हमारे ध्रम्प्रंथ के लिए महामन्याबर बिशवप स्वामी के लिए और ध्रम्प्रंथ के सभी पुरुहितों के लिए प्रातना करनी चाहिए क्योंकि जो वे समर्पित जीवन जीना है इश्वर्य राज का बचार रशर और प्रतिष्ट करने का कारिया करना है आज का वरिष्टी में आज का समय में उतना असान नहीं है इसके लिए इश्वर्य रिपा इश्वर्य अनुग्रह की जरूरत है इसलिए बहुत बड़ हम लोग हमारे पुरूहितों का दुर्बलताओं को देखते हुए उनका कमजलियों को देखते हुए लोग समर्पित जीवन जीने के लिए उनको ब्रत्रता का जीवन जीने के लिए चुनावती दे सकते हैं और विसेश करके हम लोग उनका सेवा कर्या करने में इश्वरिया राज का प्रचार प्रशार और प्रतिश्ट करने में हम लोग उनको सहयोग कर सकते हैं और ज़दी हम लोग उनके साथ रहेंगे, उनको सहयोग करेंगे, उनके लिए पराथना करेंगे, तो ज़रूर वे इश्वरिया अरिपाः, इश्वरिया नुग्रा, इश्वरिया वर्दान पातेर वे वे शक्ती पाप आएंगे, वह ये प्यारे, मातापीताओ और प्वाई करेंगे कि वे इस समर्पित जीवन को इस्तियागमाई जीवन को और प्रोहितई जीवन को प्रिरितिक कर्या को प्रविय सुख्रिष्ट को अनुकरन करते हुए प्रविय सुख्रिष्ट का प्रोहितई में सहभागी होते हुए इस भांग काम को पुरा कर पाएंगे प्रभीतर प्रिहस्पतिवार का पूजन बिदी का अंतिम भाग है परमप्रसाद की उपासराद। अंतिम भोजन के बाद प्रभू तथा उनकी शिश्य अपने अदात के अनुसार जैतुत पहार की ओर जाते हैं। यदि सुसमा चार में देखें कई बार, कितनी बार हम लोगों में देखाएं कि रात भर प्रभीय सुख्रीस प्राथना करते हैं, अपने पिता से पाथित करते हैं। और उसी अदात के अनुसार वे भोजन के बाद भी आज उना, वे जैतुन के पहार की ओर जाते हैं। अपने सिशुम को कुछ दूर में छोड़ें कवे एकाँट में जाते हैं और प्राथना करते। वे सबसे पहले अपने पिता से कहते हैं, पिता यदि आपकी इछा हो तो यह प्याना उनसे आला किर जाए। लेकिन मेरी इच्छा नहीं, लेकिन आखी इच्छा है, वो इच्छा है, प्यारे भाई में, प्रभिय सुख्रिस इस दुन्या में अपनी मर्जी से नहीं है, लेकिन पिता का व्यार और पिता की इच्छा को पुल करने के नहीं है, और वे जीवान के अंतर उनकी इच्छा को क्योंकि पेदा ईश्वर में हम सब को स्रिस्टी किया है और वही स्रिस्टी में हम सब कोई भागी दारी हैं। उसी इश्वर की इच्छा मौन नुल है। इसी प्रमाद प्रसाद की उसना के माद्वा से हम प्रभय सुखरी उसी दूहों की संहें, किस कान आपना हम देहें, दुसकार या लुट रहा से अपने पितास से भाद पुसि करते हैं प्रभुक की उपस्ति इसे वरक प्रसार कीजिये से हम को माथ सम्हें और दर wondा हमें निरंदर राववार प्रसार करनेकT उलowment के समय गता हमें हम भी अपने मुश्zh 않ते हमें हम भी अपने उप्धर के इफ में सबंगें जिस्पतार रदियो सुखिस अपने को पलाग होते हैं सबने को नर्थे करें हम भी अपने जीवान के भरकर प्रतो दीन के पठिनावी परिसानी समय उसके उल्थीम सके अधन दर रहो हम लोगों ने आज के शिन दिखिक इस चारो भाग ने भाग लिया है हम इश्वर से यही प्राबरा करें कि इश्वर हम सबों को आज के पूजन विदे में सहभागी होने के लिए मदद करें हर एक विश्वासियों को हर एक लोगों को सेवा करने के लिए शक्ति बल पदाल करें वबितर युखारिस्त में योगेरिते से भाग लेने के लिए साहता करें, पुरुहीत को कलिश्या संभादे में साहता करें और अंति में अपने दुख और तकलीब में वही रभू के पास जाकर उसकी पासना उनकी साथ एक जूटों का प्राथना करने के लिए शक्ति अपर बनाद करें आईए हम माता मारिया के महा दिस्ता से इश्वर से प्राथना करें कि जो माता मारिया प्रभी सुखरीस को छोटे से लेके प्रभी सुखरीस के अंतिम समय तक के साथ रहें वही मातन मर्या को हमारे साथ रहे हमारे लिए प्राथना करें और इसे सकरके इस महामारी के समय में हम सबों के लिए प्राथना करने के लिए हम सबों के निवेतनों को इश्वर के पास अपने बेटी येशु की पास पहुशाने के लिए मदद करें आये तम हम मातन मर्यां से बादने बादने